जय श्री राम सभी भक्तों को, जय श्री बालाजी महाराज। फिर एक नई वीडियो के साथ हाजिर हो गए हैं और आज की जो हमारी वीडियो है इसमें आप बताइए कि ब्रह्म मुहूर्त में उठकर जाप करने से क्या-क्या जो है हमें लाभ होते हैं, क्या परिवर्तन हमारी ज़िंदगी में होते हैं। आज की वीडियो इसी विषय पे होने वाली है। हमारे साथ अंत तक बने रहना, तभी आपको सारी वीडियो समझ में आएगी। अगर वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। चैनल पे अगर नए हैं तो चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन है उसको प्रेस कर दें ताकि आने वाली हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले ही आपके फ़ोन में पहुंच जाए। चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। जय श्री राम।
जय श्री राम, जय श्री बालाजी महाराज, जय माता की। ब्रह्म मुहूर्त में जागती हैं ये शक्तियां और ब्रह्म मुहूर्त में जागृत अवस्था में शक्तियों को प्राप्त करना है। अगर चाहते हो आप अपने इष्ट की शक्ति को जगाना, अपने अंतर मन में जगाना, तो ब्रह्म मुहूर्त में उठने से आपके जीवन में बहुत सारा बदलाव होने वाला है। क्या-क्या बदलाव होने वाला है उन बातों को सुन लीजिए। तीन काम कभी मत भूलना। अगर आप ब्रह्म मुहूर्त में उठ रहे हो तो इन तीन काम को अनु, अनुसरण कर कर अपने जीवन में धारण कर कर आपने अपने जीवन की रेखाओं को बदल सकते हो। आपके हाथ में अगर भाग्य रेखा नहीं है, आपके, आप अपने आप को दरिद्र मानते हो, अपने आप को ये समझते हो कि मेरा जीवन जो है बेकार है, मैं आपको ब्रह्म मुहूर्त की ताकत बताता हूं आपको। ब्रह्म मुहूर्त में जागृत जब आप जगते हो, जब आप उठते हो, तब सबसे पहला काम, जब भी आप धरती को स्पर्श करते हो अपनी आंखों पर लगाना, क्योंकि ये धरती कर्म क्षेत्र है, और अपने इष्ट की आराधना करना कि मैं इस धरती पर रहकर हर प्रकार का अच्छा ही कर्म करूं, ऐसी शक्ति मुझे प्रदान करो। दोनों हाथों को रगड़कर अपनी आंखों पे लगाना और अपने हाथों को मिलाकर ऐसे अपनी रेखाओं को देखना, और उसके बाद अपने माता पिता के चरण स्पर्श करना। फिर आप अपने इष्ट, अपने आराध्य, आपके जो भी गुरु हैं उनका ध्यान लगाना है। ब्रह्म मुहूर्त में शक्तियां जागृत अवस्था में रहती हैं। जैसे आपको पता है कि दो से लेकर तीन, जो दो बारह से लेकर ढाई तीन बजे का जो समय होता है, महानिषिद्ध काल की रात्रि होती है। इसके बाद का जो समय आता है वो ब्रह्म मुहूर्त आता है, तीन साढ़े तीन चार बजे के करीब का। वो ब्रह्म मुहूर्त कुछ समय कहते कि कुछ समय ऐसा होता है जिस समय आप बहुत कुछ प्राप्त कर सकते हो। कहा जाता है कि उस समय ब्रह्मांड में प्राणवायु होती है और प्राणवायु हमारे अंतर में वास करती है। प्राणवायु ऑक्सीजन ही है। हम उस ऑक्सीजन से अपनी अंदर की शक्ति को जगा सकते हैं, अपनी कुंडलिनी शक्ति को जगा सकते हैं, ध्यान केंद्रित कर सकते हैं, त्राटक दृष्टि का जागृत कर सकते हैं, अपने सुदर्शन को जगा सकते हैं। तो उस प्रकार से हमें कैसे करना है ये सारा काम, आपने एक जल का लोटा रखना है, उस जल के लोटे के आगे आप अगर मंदिर में भी बैठ सकते हो, नहाकर धोकर अपना स्नान आदि कर कर, बिल्कुल शुरुआती तौर पर थोड़ी सी कठिनाइयां आपको बहुत ज्यादा झेलनी पड़ेंगी। जैसे कि मैं उन कठिनाइयों को आपको बता देता हूँ। जब भी आप ध्यान लगाओगे, आप ध्यान में बैठोगे तो आपका मन बड़ा विचलित होएगा और नींद बहुत आने की कोशिश होएगी। नींद धीरे धीरे नींद आएगी, आपको सोते सोते झटके भी लग सकते हैं नींद के। और उसके बाद आपको धीरे धीरे जब ये इस चीजों से आप निकलोगे, फिर आप जब अपने ध्यान को केंद्रित करने लग जाओगे अपने इष्ट के चरणों में, मन में फिर कई बार ये व्याकुलता रहती है कि हम ध्यान लगाएं या फिर मंत्र का जाप करें। ये भी मन में बहुत ज्यादा आपके मन में रहता है कि कब हम ध्यान लगा रहे हैं तो मंत्र का जाप, मंत्र का जाप अंतर मन से उठता है, मानसिक जाप, अंतर मन का जाप, उसमें कब उस अवस्था में पहुंचना पड़ता है।
रहता है।
शुरुआती तौर पर आप उस अवस्था में नहीं पहुंच पाओगे, लेकिन शुरुआती तौर पे जब आप कोई नींव रखते हो किसी भी मकान की, तो मकान तो वहां खड़ा होता ही होता है। लेकिन कब? जब आपका आधार मजबूत हो, जब आप अपने आप को पूर्ण रूप से मजबूत हो जाओ। मान लो घंटा आप ध्यान में बैठ सकते हो, डेढ़ घंटा आपकी कैपेसिटी हो गई है, दो घंटा आपकी कैपेसिटी हो गई है, आपको पता ही नहीं लगा दो घंटा आप कौन सी दुनिया में थे। शुरुआती तौर पर आपको नींद बहुत हैवी हो, ये ऐसी अचेत चेतना होती है जब आदमी के शरीर में एकदम बिल्कुल आप ध्यान प्रभु के श्री चरणों में अपना ध्यान लगा लेते हो, लेकिन वो उस ध्यान में पहुंचने के लिए आपको काफी संघर्ष का सामना करना पड़ता है शुरुआती तौर का। लेकिन बाद में बाद में यही ब्रह्म मुहूर्त का ज्ञान ना तो आपके माइंड में कभी स्ट्रेस होने देगा। दूसरी बात ये कि जब चाहो, जब चाहो, जब किसी के प्रति भी आप ध्यान लगाकर सब कुछ देख सकते हो, अपने इष्ट पे पूर्ण रूप से विश्वास कर कर आपको अपने आप ही तरंगों से संकेत आएंगे। जब आप ध्यान में बैठोगे तो अपने आप ही आपकी तरंगे आपके कानों में, आपकी इंद्रियों में ऐसा अपने आप ही सूझबूझ आपको समझ आने लग जाएगी कि ये चीज, अगर आप कोई प्रॉपर्टी ले रहे हो या कोई व्यक्ति आपको धोखा दे रहा है या किसी भी प्रकार का वो कर रहा है, तो ये सब आप जान सकते हो ध्यान की शक्ति से। जब सब कुछ आपको पता लग सकता है सामने वाला व्यक्ति कैसा है। लेकिन ये अभ्यास जो है तकरीबन तकरीबन जो मैं आपको बता देता हूं कि दो ढाई महीने के बाद ही होगा। मैं झूठ की प्रक्रिया नहीं करता कभी भी, जो बात बोलता हूं सच्ची, जो हमने अपने जीवन में खुद धारण किया है वही बताएंगे, मनगढ़ंत बातें आपको नहीं बताएंगे। आप जब शुरुआती तौर पर ध्यान लगाओगे बहुत सारी आपके ऊपर कष्ट की प्रक्रिया आएंगी, नींद आना, सिर घूमना, कंधे भारी होना, कई बार अबासियां आनी बहुत बड़ी बड़ी, लेकिन धीरे धीरे फिर ध्यान लगाओगे तो कहीं और चले जाओगे, फिर ध्यान से हटोगे, फिर मंत्र जाप, ये सब प्रक्रिया।
परिस्थिति।
लेकिन स्टेप बाय स्टेप जब आप ध्यान लगाने लग जाओगे, ब्रह्म मुहूर्त की ताकत, ब्रह्म मुहूर्त की शक्ति आपको ऐसी प्राप्त होती है। कहते हैं कि जब सारी दुनिया सो रही होती है, कुछ गिने चुने लोगों में अपना व्यक्तित्व पैदा करना है आपने, कुछ गिने चुने लोगों में। सुबह का व्यक्ति जो चार बजे उठकर ध्यान लगाएगा, आप सोचो कौन ऐसा व्यक्ति होगा उस समय ध्यान लगाएगा अपने प्रभु का, अपने इष्ट का, तो उस समय कृपा प्राप्त होगी। सारा शहर बिल्कुल शांति। आपको अगर कोई भय लगता है तो उस भय से भी आप मुक्त हो जाओगे। अगर आपको लगता है कि आपके परिवार के ऊपर कोई नकारात्मक ऊर्जा का वास है तो उसका भी आपको संकेत सामने आने लग जाएंगे। इस ब्रह्म मुहूर्त की शक्ति से बहुत कुछ प्राप्त किया जा सकता है, वो सब कुछ प्राप्त किया जा सकता है जो अब तक आपके पास नहीं है। अगर आप चाहते हो दिव्यवान बनना, दिव्य दृष्टि खोलना, अगर आप चाहते हो कि आपकी दृष्टि खुल जाए, अगर आप चाहते हो कि आपके, आपको शक्तियों का आगमन हो, आपको शक्ति पहचाननी आए, सामने वाले पे क्या चीज है, कब है, क्यों है, वो सब ब्रह्म मुहूर्त से ही जागृत होएगी। ब्रह्म मुहूर्त का ध्यान लगाकर अगर कार्य करोगे तो आपकी चेतना, आपकी शक्तियां, आपकी इंद्रियां आप कंट्रोल करना भी सीख जाओगे। तो बोलिए जय सीताराम, जय श्री बालाजी, जय माता।